हरे कृष्ण। वायु पुराण में कहा गया है, वह व्यक्ति जो भक्तिमय भाव से एकादशी व्रत का पालन करता है, समस्त कठिनाइयों और पापों से मुक्त हो जाता है और शुद्ध होने पर भगवान विष्णु का धाम प्राप्त करता है। वर्ष में प्रत्येक मास में दो बार आने वाली एकादशी तिथि सबसे अधिक पुण्य फल प्रदान करने वाली और भगवान श्री हरि की प्रिया है। इसका पालन करने से अन्य सभी व्रतों का फल मिल जाता है। ये वही दिन है जिसका श्रद्धा और निष्ठापूर्वक पालन करने से व्यक्ति इस अनंत सागर जैसे विशाल भवसागर को सरलता से पार कर सकता है। आचार्य भक्ति विनोद ठाकुर जी कहते हैं, माधव तिथि एकादशी का यत्नपूर्वक पालन करना चाहिए, क्योंकि वही हमें परम भगवान श्री कृष्ण की शुद्ध भक्ति प्रदान करने वाली है। ऐसी ही परम कल्याणकारी एकादशी तिथि का आगमन बहुत जल्द होने वाला है। फिर एक बार इस वर्ष की सबसे पवित्र yogini ekadashi बस कुछ ही दिनों में हमारे द्वार पर आने वाली है। भगवान श्री कृष्ण कहते हैं कि एकादशी तिथि अत्यंत शक्तिशाली और मंगलकारी है। अट्ठासी हजार ब्राह्मणों को भोजन कराने से जो पुण्य फल प्राप्त होता है, वही इस yogini ekadashi का पालन करने से भी प्राप्त होता है। इतना ही नहीं, yogini ekadashi व्यक्ति के मेरु समान पापों के पहाड़ को भी नष्ट करने की क्षमता रखता है। आषाढ़ मास के कृष्ण पक्ष में आने वाली यही yogini ekadashi इस बार आ रही है 14 june 2023 दिन बुधवार को। इसीलिए इस बार एकादशी व्रत का पालन हम करेंगे 14 june 2023 बुधवार के दिन, और इस व्रत का पालन होगा अगले दिन द्वादशी पर, यानी कि 15 june 2023 गुरुवार के दिन। इस दिन पारण करने का या व्रत खोलने का समय है प्रातः पाँच बजकर तेईस मिनट से लेकर आठ बजकर पैंतीस मिनट के बीच में। जी हाँ, इस बार भी पारण समय थोड़ा सा कम है, इसीलिए याद से इसी समय के बीच में पारण अवश्य कर लें। इस बार एकादशी तिथि वैसे तो प्रारंभ हो रही है 14 june 2023 को प्रातः नौ बजकर अट्ठाईस मिनट से और पूरी होगी 15 june 2023 प्रातः आठ बजकर अड़तालीस मिनट पर। लेकिन क्योंकि ये एकादशी तिथि दसवीं के दिन सूर्योदय के बाद प्रारंभ हो रही है, इसीलिए पारण पालन करने योग्य एकादशी तिथि 14 june 2023 दिन बुधवार को ही है। इस दिन उत्तर भारत के समय सारणी के अनुसार ब्रह्म मुहूर्त का समय है प्रातः तीन बजकर सैंतालीस मिनट पर और सूर्योदय होने का समय है पाँच बजकर तेईस मिनट पर। अगले दिन द्वादशी पर व्रत खोलने का पारण समय है पाँच बजकर तेईस मिनट से लेकर आठ बजकर पैंतीस मिनट के बीच में।
तो अब आप जान ही गए होंगे कि इस बार आषाढ़ मास में कृष्ण पक्ष में आने वाली अत्यंत पवित्र एकादशी का पालन हम करने जा रहे हैं चौदह जून 2023 बुधवार के दिन। लेकिन अगर आप ये जानना चाहते हैं कि इस yogini ekadashi का पालन कैसे करना है और उसकी कथा क्या है, तो उसके लिए आप अपने इस चैनल को सब्सक्राइब करें। और अगर आप ये भी जानना चाहते हैं कि इस एकादशी में क्या खाना चाहिए और क्या नहीं खाना चाहिए, तो नीचे कमेंट में हरे कृष्ण अवश्य लिखें। तो चलिए आषाढ़ मास के कृष्ण पक्ष में आने वाले इस परम पवित्र yogini ekadashi का श्रद्धा और निष्ठापूर्वक पालन करते हैं और अपने आध्यात्मिक गंतव्य की ओर अग्रसर होते हैं। हरे कृष्ण।